हेलो फ्रेंड्स, पिछली कुछ वीडियोस में हम लोगों ने Buddha की लाइफ के बारे में जाना, इसके बाद हमने Buddha की टीचिंग्स के बारे में पढ़ा और साथ ही साथ हमने ये भी देखा कि Buddhism किस तरह स्प्रेड हुआ और उसमें संघ की क्या भूमिका थी। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बुद्धिस्ट काउंसिल की। तो जैसा कि हमने पिछली कुछ वीडियोस में ऑलरेडी देखा कि Buddha ने 35 इयर्स की एज में निर्वाणा को प्राप्त किया और अल्टीमेटली 80 इयर्स की एज में उनकी डेथ हो गई। निर्वाणा को प्राप्त करने के बाद इन 45 इयर्स में Buddha लगातार Buddhism की टीचिंग्स को प्रीच करते रहे और इस काम को इफेक्टिवली करने के लिए इन्होंने अपने फॉलोअर्स का एक ऑर्डर बनाया जिसे संघ कहा गया। तो Buddha लगातार अपनी टीचिंग्स संघ के इन भिक्षुओं को देते रहे और ये भिक्षु लगातार Buddha की टीचिंग्स को जगह-जगह स्प्रेड करते रहे। बट Buddha के जीवन काल में उन्होंने जो भी टीचिंग्स संघ के इन भिक्षुओं को दी उसको कहीं पर भी रिटर्न फॉर्म में रिकॉर्ड नहीं किया गया। और जब 483 बीसी में Buddha की डेथ हो गई तो ऐसे में फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल को ऑर्गेनाइज किया गया ताकि Buddha की जितनी भी टीचिंग्स हैं उन्हें एक रिटर्न फॉर्म में रिकॉर्ड किया जा सके, सो that Buddha की टीचिंग्स की प्योरिटी सदियों तक बरकरार रहे। पहली बुद्धिस्ट काउंसिल राजगिरा में ऑर्गेनाइज की गई। राजगिरा मगध की कैपिटल थी और आज की डेट में ये जगह बिहार में है। इस काउंसिल को पैटर्नाइज किया था अजात शत्रु ने, जो कि हरियंका डायनेस्टी के रूलर थे। फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल के चेयरमैन थे महाकस्सपा। ये नाम कट्टप्पा से मिलता जुलता है तो याद रखने में आपको आसानी होगी। इस काउंसिल में उपाली ने विनय पीतक को कंपोज किया, जिसमें आपको वो सारे रूल्स देखने को मिलते हैं जो कि किसी भी भिक्षु यानी बुद्धिस्ट मॉन्क या नन को फॉलो करने होते हैं, इंक्लूडिंग पति मोखा रूल्स, जिसके बारे में हमने पिछली वीडियो में बात की थी। इसी के साथ साथ इसी काउंसिल में आनंदा ने सुत्त पीतक को कंपोज किया। यहाँ पर सुत्त पीतक में ये जो वर्ड है सुत्त, इसे संस्कृत वर्ड सूत्र से लिया गया है, जिसका मतलब होता है थ्रेड यानी धागा। और इस कंटेक्स्ट में सूत्र का मतलब है एक स्टाइल जिसके द्वारा आइडियाज़ को शॉर्ट और कंडेंस्ड फॉर्म में एक्सप्रेस किया जा सकता है। और सुत्त पीतक में आनंद ने Buddha की टीचिंग्स को कंपोज किया। इसमें वही बातें लिखी गई जो कि खुद Buddha ने अपनी लाइफ टाइम में कही थी। सुत्त पीतक में Buddha की टीचिंग्स को एक डायलॉग की फॉर्म में यानी एक बातचीत की तरह प्रेजेंट किया गया है। ये दोनों कैनोनिकल टेक्स्ट पाली लैंग्वेज में कंपोज किए गए थे। तो अगर हम लोग फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल को समराइज करें तो हम देख सकते हैं कि ये काउंसिल 483 बीसी में हुई थी, उसी साल जिस साल Buddha की डेथ हुई। इसे मगध की कैपिटल राजगिरा में ऑर्गेनाइज किया गया था। इसके चेयरमैन थे महाकस्सपा और इस काउंसिल को पैटर्नाइज किया था अजात शत्रु ने। इसके 100 सालों के बाद यानी 383 बीसी में सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल को ऑर्गेनाइज किया गया।
ये काउंसिल वैशाली में ऑर्गेनाइज की गई थी, जो कि आज की डेट में बिहार में है, और इसके चेयरमैन थे साबा कामी। साबा कामी के नाम को आप फॉर्मर क्रिकेटर साबा करीम के नाम से याद रख सकते हैं। इस काउंसिल को पैटर्नाइज किया था काल अशोक ने, और इस काउंसिल के दौरान एक विवाद उठा जिसमें कुछ बुद्धिस्ट मॉन्क चाहते थे कि विनय पीतक में कुछ और मोनेस्ट्री रूल्स को ऐड किया जाए। विनय पीतक वही कैनोनिकल टेक्स्ट है जिसे फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल में कंपोज किया गया था उपाली के द्वारा। तो इस सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल में इस बात को लेकर विवाद था कि क्या विनय पीतक में और मोनेस्टिक रूल्स को ऐड किया जाना चाहिए या नहीं। इसके चलते संघ में एक डिवीज़न देखने को मिला। जो लोग विनय पीतक में ज़्यादा रूल्स ऐड करने की बात कर रहे थे वो लोग माइनॉरिटी में थे, उनको ऑर्थोडॉक्स कहा गया, यानी पुराने विचारों वाला कहा गया, और इन्हें स्थावीरवादी या थेरावादी के नाम से जाना गया। इसके अलावा जो ग्रुप्स मेजोरिटी में था उनको अनऑर्थोडॉक्स माना गया और उन्हें महासंघिकास कहा गया। तो ये तो हुई बात सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल की। इसके बाद 250 बीसी में थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल को ऑर्गेनाइज किया गया। ये काउंसिल मगध की कैपिटल पाटलिपुत्र में ऑर्गेनाइज की गई थी और ये आज की डेट में बिहार में है। इस काउंसिल के चेयरमैन थे मोगलीपुत्र तिस्सा, इन्हें उपगुप्ता के नाम से भी जाना जाता है, और इस काउंसिल को पैटर्नाइज किया था अशोक ने। इस काउंसिल में अभिधम्म पीतक को कंपोज किया गया। अब क्वेश्चन ये है कि Buddha की डेथ के तुरंत बाद जितनी भी Buddha से मिली नॉलेज थी उसको दो कैनोनिकल टेक्स्ट में कंपोज कर दिया गया था, सुत्त पीतक और विनय पीतक। सुत्त पीतक के अंदर Buddha की टीचिंग्स थी और विनय पीतक के अंदर वो रूल्स थे जिन्हें नन्स और मॉन्क्स को फॉलो करने होते थे। तो फिर फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल में Buddha की ऐसी कौन सी टीचिंग थी जो कि तब रिकॉर्ड नहीं हो पाई, यानी जिसको कंपोज नहीं किया गया, और अब ऑलमोस्ट 230 सालों के बाद उसको कंपोज करने की बात की जा रही थी। तो बात यह है कि यहाँ पर ये जो अभिधम्म पीतक है ये अपने आप में एक नया कैनोनिकल टेक्स्ट तो है, लेकिन इसके अंदर जो डिटेल्स है वो बेसिकली सुत्त पीतक से ही डराइव की गई हैं। यहाँ पर सुत्त पीतक की जो भी टीचिंग्स हैं उनकी थोरो स्टडी और उनको एक सिस्टमाइज्ड वे में ऑर्गेनाइज किया गया है थ्रू लिस्ट, समरीज और क्वेश्चन एंड आंसर्स की फॉर्म में। यानी कहा जा सकता है कि ये एक रिवाइज्ड वर्जन है जिसके अंदर ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेनेशन है, ज़्यादा अच्छे से रिप्रेजेंटेशन है और क्वेश्चन एंड आंसर की फॉर्म में इसको कंपोज किया गया है, समरीज दी गई हैं ताकि ज़्यादा लोग इसे अच्छे से समझ पाएँ। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल में फाइनल वर्जन ऑफ थ्री पीतक्स को कंप्लीट कर दिया गया। इन तीनों कैनोनिकल टेक्स्ट यानी सुत्त पीतक, विनय पीतक और अभिधम्म पीतक, इन तीनों को मिलाकर त्रिपीतक कहा जाता है। और त्रिपीतक का लिटरल मीनिंग है थ्री बास्केट्स या फिर थ्री कलेक्शंस।
इसके बाद फर्स्ट सेंचुरी एडी में फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल को ऑर्गेनाइज किया गया। इस काउंसिल को कश्मीर में ऑर्गेनाइज किया गया था और इसके चेयरमैन थे वासु मित्रा और इस काउंसिल को पैटर्नाइज किया कनिष्का ने। इस काउंसिल में Buddhism धर्म दो मेजर सेक्ट में डिवाइड हो गया। ये दो मेजर सेक्ट्स थे Hinayana यानी लेसर व्हीकल और महायान यानी ग्रेटर व्हीकल। अब ऑब्वियस सी बात है कि इनको ये नाम आपसी सहमति से तो नहीं मिले होंगे, क्योंकि कोई भी अपने सेक्ट का नाम लेसर व्हीकल क्यों रखेगा। तो बेसिकली हुआ क्या कि महायानिस्ट ने ही अपने से दूसरे सेक्ट के लोगों को Hinayana का नाम दिया, और क्यों दिया ये अभी थोड़ी देर में हम लोग देखेंगे। तो बात ये है कि इन दोनों में जो फ़र्क है वो है इनके गोल से रिलेटेड। Hinayana कहता है कि हर एक मॉन्क का गोल ये है कि वो अपने लाइफ टाइम में निर्वाणा को अटेन करे, क्योंकि जब वो इस गोल को अचीव करता है तो वो संसार के चक्र से मुक्त हो जाता है। महायानिस्ट का कहना था कि ये गोल एक लेसर गोल है, इसीलिए महायानिस्ट ने इस सेक्ट को Hinayana कहा था। तो अब देखना ये है कि अगर ये गोल लेसर गोल है तो इससे बड़ा गोल क्या हो सकता है। तो महायानिस्ट का जो गोल था वो ये था कि एक मॉन्क बोधिसत्व बन के लोगों के वेलफेयर के लिए काम करेगा, और एक बोधिसत्व वो इंसान होता है जो कि निर्वाणा से बस एक कदम दूर है, बट निर्वाणा अचीव करने की बजाय वो ये डिसाइड करता है या ये चूज़ करता है कि वो दूसरे लोगों की हेल्प करेगा ताकि वो निर्वाणा को अचीव कर पाए। तो ये है गोल उन लोगों का जो कि महायान सेक्ट को फॉलो करते हैं, और इसी को महायानिस्ट ने ग्रेटर व्हीकल बताया है और कहा है कि इनका जो सेक्ट है वो महाकरुणा के ऊपर बेस्ड है, यानी दूसरों के लिए ग्रेटर कंपेशन। जबकि Hinayana का कहना था कि हर किसी को अपने खुद के सेल्वेशन के लिए काम करना चाहिए, जो सही रास्ते पर सही मेहनत करेगा उसको सेल्वेशन मिल जाएगा। तो I hope कि Hinayana और महायान के जो डिफरेंस है वो आप समझ चुके होंगे। अब क्योंकि Buddhism में दो डिफरेंट सेक्ट बन चुके हैं, इसीलिए इनके लिटरेचर्स भी थोड़े डिफरेंट तो होंगे ही। तो महायानिस्ट ने त्रिपिटक के अपने खुद के संस्कृत वर्जन्स तैयार किए और साथ ही साथ एक नया सेट ऑफ संस्कृत लिटरेचर भी तैयार किया जिसे वैपुल्य सूत्र कहा गया। तो ये था डिफरेंस Hinayana और महायान का। अब क्योंकि महायान में Buddha के अलावा बोधिसत्वास को भी काफ़ी अहमियत दी जाती है, इसीलिए इन लोगों ने धीरे धीरे Buddha और बोधिसत्वास की आइडल वर्शिप शुरू कर दी थी। अब यहाँ पर एक बात और ध्यान देने वाली बात है, और वो ये कि फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल को अश्वघोष ने भी अटेंड किया था। अब आप पूछोगे कि ये अश्वघोष कौन है, तो ऐसा माना जाता है कि अश्वघोष पहले संस्कृत ड्रामेटिस्ट थे और कालिदास से पहले इन्हीं को ग्रेटेस्ट इंडियन पोएट माना जाता था, और साथ ही साथ ये कनिष्का के स्पिरिचुअल एडवाइज़र भी थे, कनिष्का के फिलोसफर और गाइड भी थे। इन्होंने संस्कृत में बुद्ध चरित्र को भी लिखा था। तो ये तो ये थी डिटेल्स बुद्धिस्ट काउंसिल की। इंडियन पॉलिटी को डिटेल में कवर करने के लिए आप Bookstawa App को डाउनलोड कर सकते हैं। UPSC के लिए Modern History और Ancient History को डिटेल में कवर करनी है तो Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.